Hello everyone, welcome back to our channel Study Isle. एक बार आप सबका फिर से हमारे चैनल Study Isle में स्वागत है। तो आज हम लोग करने वाले हैं R D Sharma sets MCQs का पार्ट थ्री। मैंने already part one and part two upload कर दिया, जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर वन से लेकर ट्वेंटी फाइव तक कंप्लीट किया है। मतलब पार्ट वन देखोगे उसमें आपको क्वेश्चन नंबर वन से ट्वेंटी फाइव तक मिलेगा एंड पार्ट टू देखोगे उसमें सिक्सटीन से सॉरी पार्ट वन में वन से फिफ्टीन एंड पार्ट टू में सिक्सटीन से ट्वेंटी फाइव मिलेगा। ठीक है, आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से। ठीक है, जितने लोग पहली बार चैनल पे आए हो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना और चैनल को सपोर्ट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। ठीक है, यहाँ पे बेसिकली हम लोग करने वाले हैं rd Sharma के एमसीक्यूज। हर चैप्टर के लास्ट में अगर आपके पास बुक हो गई तो आपको पता होगा हर चैप्टर के लास्ट में एमसीक्यूज एक्सरसाइज गिवन है। ठीक है, उसका सोल्यूशन मैं यहाँ पे प्रोवाइड करता हूँ। अगर आपके पास बुक नहीं है तो भी आप इन क्वेश्चन को कर सकते हो यहाँ पे। ठीक है, इस चैनल पे बस ट्राई ये करना कि खुद से अटैम्प्ट करना। ठीक है, नहीं होगा उसके बाद वीडियो देखना, वीडियो को पॉज करो, खुद से अटेम्प्ट करो, नहीं होता उसके बाद वीडियो देखो। ठीक है, और इन क्वेश्चन को करने से पहले मेक श्योर कि आपने एनसीईआरटी कर आपने एनसीईआरटी कर रखा हो, आपके बेसिक क्लियर है इस चैप्टर के, आपके फॉर्म आपको फॉर्मूले सारे पता है, आपको बेसिक थ्योरम्स पता है, बेसिक थ्योरी पता है, उसके बाद ही क्वेश्चन लगाना। डायरेक्ट लगाने आओगे तो परेशान हो जाओगे, टाइम वेस्ट होगा, समझ में नहीं आएगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मैं अगेन कोई टॉपिक नहीं करा रहा हूँ, मैं जस्ट क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है वो करा रहा हूँ। मैं हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन प्रोवाइड करूँगा यहाँ पे। ठीक है, तो प्लीज़ सपोर्ट करना, देखना। जिस क्वेश्चन में अगर आपने ऑलरेडी लगा रखा है तो जिस क्वेश्चन में डाउट है वीडियो को फॉरवर्ड करके सिर्फ वही क्वेश्चन देखो, और अगर आप प्रैक्टिस करना है तो सारे क्वेश्चन को कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, अगर आपके पास पुरानी बुक है, ऑल्दो मैं ये नई बुक से करा रहा हूँ, अगर आपके पास पुरानी बुक है तो भी उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ठीक है, question almost nine more than ninety five percent question similar है। ठीक है, अगर मैं मैंने जहाँ तक देखा है तो more than ninety eight percent question, मतलब कि एक एक्सरसाइज में दो तीन क्वेश्चन इन्होंने लास्ट में ऐड कर दिया है, बाकी क्वेश्चन सिमिलर है। ओके, चलो तो आज स्टार्ट करते हैं sets का पार्ट थ्री, क्वेश्चन नंबर छब्बीस से कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, अगर कोई डाउट आता है, कुछ प्रॉब्लम आता है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। ओके, चलो तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, ये रहा आपके पास क्वेश्चन। तो क्वेश्चन आपके पास ये है छब्बीस कि यहाँ पे क्वेश्चन है suppose A one A two up to A thirty. ठीक है, ये इस टाइप का क्वेश्चन आपको एग्जाम्पलर में भी मिल जाएगा। ठीक है, और एग्जाम्पलर आपको पता है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आजकल एग्जाम्पलर से बहुत क्वेश्चन बनने लगा है बोर्ड्स में भी और स्कूल के पेपर में भी। तो एग्जाम्पलर लगाना मत भूलना, एग्जाम्पलर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्पेशली एग्जाम्पलर के एमसीक्यूज। तो ये सब क्वेश्चन आपको इस टाइप का एग्जाम्पलर में मिल जाएगा। तो कुछ क्वेश्चन आपको rd Sharma के एमसीक्यूज में मिल मिलेंगे जो एग्जाम्पलर में नहीं है, और बाकी कुछ एमसीक्यूज ऐसे भी हैं जो एग्जाम्पलर से उठाया गया है rd Sharma में। ओके, तो आपकी सारी प्रैक्टिस हो जाएगी जब आप एमसीक्यूज प्रैक्टिस करोगे rd Sharma बुक से। तो suppose A one A two A thirty up to A thirty, मतलब कोई सेट है यहाँ पे, ठीक है, जो ए वन A two dot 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 A thirty तक गया है, ठीक है। Are the thirty sets each having five elements, मतलब इसमें भी पांच एलिमेंट्स हैं, इसमें भी पांच एलिमेंट्स हैं, इसमें भी पांच एलिमेंट्स हैं। तो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स की अगर बात करें, यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स की अगर हम बात करें कितने हो गए, अगर यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स की बात करें मतलब कि A one plus A two plus up to A thirty तक में ये हो गए वन फिफ्टी एलिमेंट्स। क्यों, एक सेट्स में पांच एलिमेंट हैं, टोटल थर्टी हैं, तो वन फिफ्टी एलिमेंट्स हो गए। वैसे ही दूसरा सेट है बी नाम से, B one B two up to B N, मतलब एक सेट है बी नाम से, तो B one B two dot dot ये बी एन तक गया है, और हर एक सेट में थ्री एलिमेंट्स हैं, ठीक है, यानी कि इसमें भी थ्री एलिमेंट्स हैं, इसमें भी थ्री एलिमेंट्स हैं, इसमें भी थ्री एलिमेंट्स हैं। तो यानी कि टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स की अगर बात करें हम यहाँ पे, टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स की अगर बात करें तो ये कितना हो जाएगा, थ्री इंटू एन, ये थ्री एन के इक्वल है। अब आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है, लेट, अब ये आगे कह रहा है आई की वैल्यू वन से लेकर थर्टी तक या जे की वैल्यू वन से लेकर एन तक, B J is equal to S। मतलब हमने बोल सकते हो यूनियन लिया है, मतलब A one union A two union A three up to A thirty तक ये एस के इक्वल जा रहा है। या आप ये बोल सकते हो B one union B two union up to B N तक ये भी एस के इक्वल है, ठीक है। And each element of S, S में जितने भी एलिमेंट हैं, ठीक है, each element of S belongs to exactly ten of the A I, मतलब दस एलिमेंट ए वाले सेट से आए हैं, चाहे वो A one A two, exactly exactly ten elements वो A one A two A three type से आए होंगे, एंड नो एलिमेंट बी वाले सेट से आए होंगे, B one B two B three, ठीक है। तो हमें एन की वैल्यू बतानी है। तो मान लिया कि एस सेट में जो एस है इसमें मान लिया हमने एम एलिमेंट्स हैं, टोटल एम एलिमेंट्स हैं, ठीक है। जो एस सेट है इसमें हमने मान लिया टोटल एम एलिमेंट है, तो अगर एम एलिमेंट है तो एग्जैक्टली टेन कहाँ बिलोंग कर रहे हैं, टेन बिलोंग कर रहे हैं ए वाले इसमें, यानी कि टोटल कितने एलिमेंट ए ए सेट, मतलब कि टोटल कितने एलिमेंट यहाँ बिलोंग कर रहे होंगे, अगर एम एलिमेंट है तो एग्जैक्टली टेन, मतलब हर एक सेट टेन देखोगे तो अगर टेन एम बोल सकते हो, टेन एम जो है वो ए वाले सेट से बिलोंग कर रहे होंगे, और ए वाले में टोटल कितने एलिमेंट है वन फिफ्टी। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है लैंग्वेज की वजह से, तो घबराना मत, ठीक है। हमने मान लिया कि एस सेट जो है यहाँ पे जो एस के ये जो लिखा हुआ है, तो एस एक हमने सेट मान लिया जिसमें एम एलिमेंट्स है, ठीक है, ये इक्वल टू एस लिखा हुआ है ना, तो एस में हमने मान लिया कि m elements हैं और क्वेश्चन में ये बोला गया है S belongs to exactly ten of the A I. A I का मतलब है A one plus A two plus, मतलब कि A one A two A three वाले sets में एग्जैक्टली दस एलिमेंट्स बिलोंग करते हैं और बी वाले सेट में से एग्जैक्टली नाइन एलिमेंट्स बिलोंग करते हैं। तो अगर टोटल एम डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स हमने एस में माना है तो टोटल दस बिलोंग कर रहे हैं, तो टोटल कितने एलिमेंट हो जाएंगे, टेन एम। और टोटल ये अगर ए वाले को बिलोंग कर रहे हैं तो ए का टोटल कितना है, वन फिफ्टी, तो वन फिफ्टी हो जाएगा। तो यहाँ से एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एम की वैल्यू आ जाएगी फिफ्टीन। लेकिन हमें एन निकालना है। अब बी पे आते हैं, वैसे ही सेम वे में जाओ, नाइन एलिमेंट्स बी वाले को बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है, तो एम डिस्टिंक्ट एलिमेंट है, टोटल एम डिस्टिंक्ट एलिमेंट है, और नाइन बी वाले को बिलोंग करते हैं तो ये कितना हो जाएगा, नाइन एम। और ये बी वाले सेट को बिलोंग करें तो बी में टोटल एलिमेंट कितना है, थ्री एन, तो थ्री एन के इक्वल हो जाएगा। यहाँ तो वन फिफ्टी था ना, तो वन फिफ्टी के इक्वल आ गया, यहाँ तो थ्री एन है तो थ्री एन आ जाएगा, तो ये थ्री टाइम्स कैंसिल आउट, और एम की वैल्यू कितनी आ गई, फिफ्टीन, तो three into fifteen is equal to N, तो एन की वैल्यू आ जाएगी फोर्टी फाइव, तो आंसर आ जाएगा सी फोर्टी फाइव। ठीक है, उम्मीद है समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो लैंग्वेज थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजिंग है, ये क्या कहना चाह रहा है ये समझ में नहीं आता है। ठीक है, तो बस यहाँ पर समझना है। बाकी A one A two up to A thirty तक ए वाले sets हैं जो वन से स्टार्ट होकर थर्टी तक जा रहे हैं। यहाँ पे I one से लेकर थर्टी का मतलब वो वही हो गया, ए वन ए टू, आई की वैल्यू वन है तो ए वन हो गया, आई की वैल्यू टू है तो ए टू हो गया, आई की वैल्यू थ्री है तो ए थ्री हो गया। और बी जे जे वन से लेकर एन तक, मतलब बी जे की वैल्यू वन है तो बी वन हो गया, जे की वैल्यू टू है तो बी टू हो गया, जे की वैल्यू एन तक जाएगी तो बी एन हो गया। ठीक है, मतलब ये है इसका। और ये दोनों sets इक्वल टू एस है, और एस का बिलोंग दस एलिमेंट एग्जैक्टली ए वाले को बिलोंग करता है, हर एक दस एलिमेंट, और बी वाले में से नाइन एलिमेंट बिलोंग करता है, ये बोला गया है। ठीक है, चलो नेक्स्ट कर चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे। ठीक है, अगर क्वेश्चन अभी भी ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, अगर अभी भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना। ठीक है, मैं ट्राई करूंगा कभी ना कभी किसी वीडियो के थ्रू इस डाउट को क्लियर कर लेने का। ठीक है, अगर पूरा लेक्चर फॉलो करोगे कभी ना कभी आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। अब ट्वेंटी सेवन टाइप का क्वेश्चन हमने पहले भी कर रखा है, two finite sets having m and n elements. ठीक है, तो प्लीज स्टार्टिंग का फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट देखना। ठीक है, मैं थोड़ा सा स्पीड में एक्सप्लेन करूंगा क्योंकि ऑलरेडी हमने एक्सप्लेन कर रखा है। तो टू फाइनाइट sets, दो sets हैं, एक में m elements है, एक में n elements है। The number of subset, यहाँ पर नंबर ऑफ सबसेट की बात हो रही है। इससे पहले जो हमने क्वेश्चन सॉल्व किया था उसमें नंबर ऑफ पावर सेट की बात हुई थी, number of element in power set. तो क्वेश्चन एग्जैक्टली सेम है। तो दो सेट है, एक में m element है, एक में n element है, तो नंबर ऑफ सबसेट कितने हो जाएंगे? ठीक है, तो एक में हो जाएगा टू की पावर m और एक में हो जाएगा टू की पावर n।
ठीक है, सबसेट अगर एक एलिमेंट में मैंने कहा ए कोई सेट है, इसमें एम एलिमेंट्स हैं, तो नंबर ऑफ सबसेट कितने होंगे इसके, टू की पावर एम, फॉर्मूला यही होता है। और दूसरे वाले में एन एलिमेंट्स हैं तो वो हो जाएगा टू की पावर एन। ठीक है, अब क्वेश्चन में ये गिवन है the number of subset of the first set first set is one hundred twelve more than the second. तो मतलब फर्स्ट सेट जो है वो सेकंड वाले से एक सौ बारह ज़्यादा उसमें है। तो ये क्या हो जाएगा, टू की पावर एम माइनस टू की power n is equal to hundred twelve. और इसको सॉल्व कैसे करना है हमने लास्ट वाले वीडियो में देखा था, ठीक है, मतलब लास्ट पार्ट देखोगे अगर सेकंड पार्ट या फर्स्ट पार्ट आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम टू की पावर एन कॉमन लेते हैं, देख लेना समझ में आ जाएगा। तो ये आ जाएगा टू की पावर एम माइनस एन और यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन। ठीक है, अब यहाँ हंड्रेड ट्वेल्व को हमें इस तरह से अरेंज करना है कि बाहर टू की पावर समथिंग आ जाए और अंदर टू की पावर समथिंग माइनस वन आ जाए। तो हंड्रेड ट्वेल्व का प्राइम फैक्टर करोगे और टू की पावर में कन्वर्ट करने का ट्राई करोगे। तो इसको हम लिख सकते हैं टू की पावर सेवन, ठीक है, वन ट्वेंटी एट, टू की पावर सेवन मतलब one twenty eight minus two की पावर फोर सिक्सटीन, तो one twenty eight minus sixteen hundred twelve आ जाएगा। ठीक है, अब माइनस के फॉर्म में क्यों लिखा है, क्योंकि हमें ये एक्सप्रेशन जो ये वाला एक्सप्रेशन है इसको इससे कंपेयर करना है। तो ये हो जाएगा टू की पावर एन, टू की पावर एम माइनस एन, ये माइनस वन, यहाँ पे कॉमन क्या आ जाएगा टू की पावर फोर, तो ये आ जाएगा टू की पावर थ्री माइनस वन। अब कंपेयरिंग बोथ साइड, जब कंपेयर करोगे तो यहाँ पे टू की पावर एन है और यहाँ पे टू की पावर फोर है, तो टू की power n is equal to two की पावर फोर हो जाएगा, तो एन की वैल्यू आ जाएगी फोर, ये एन की वैल्यू आ गई। और अंदर क्या है, ये टू की पावर थ्री और यहाँ टू की पावर एम माइनस एन, ये भी इक्वल हो जाएगा। तो टू की power m minus n is equal to two की पावर थ्री, यहाँ से आ गया m minus n is equal to three, तो m की वैल्यू थ्री प्लस एन और एन निकाल चुके हैं फोर, तो ये सेवन हो जाएगा। मतलब m की वैल्यू सेवन और n की वैल्यू थ्री, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? चलो चलते हैं next question number twenty eight पे। तो ये क्वेश्चन अगर समझ में नहीं आया है तो अगर आप स्टार्टिंग से फॉलो कर रहे हो, यानी कि पहले वाला भी समझ में नहीं आया होगा, और सीधा आप थर्ड पार्ट देख लो, तो प्लीज़ फर्स्ट और सेकंड पार्ट देखो, वहाँ पे मैंने और डिटेल में एक्सप्लेन किया है ऐसा क्यों करते हैं, तो आपका डाउट वहाँ से क्लियर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। तो ट्वेंटी एट में क्वेश्चन क्या है हमारे पास, ठीक है, ट्वेंटी एट है, for any two sets A and B, A intersection, A का इंटरसेक्शन लेना है किसके साथ, ए यूनियन बी के कॉम्प्लीमेंट के साथ। तो वो किसके इक्वल होगा, ए के इक्वल होगा, बी के इक्वल होगा, फाइव के इक्वल होगा, या ए इंटरसेक्शन बी के इक्वल होगा। चलो, तो इस टाइप का क्वेश्चन मैं वेन डायग्राम से ही कर रहा हूँ, तो इसको भी वेन डायग्राम से ही करेंगे हम लोग। ठीक है, वेन डायग्राम से ही करते हैं। तो A intersection A union B complement, तो अगर हम बात कर यहाँ पे दो सेट है ए एंड बी, ये ए है ये बी है। तो हम बात करते हैं A union B complement. A union B complement मतलब ए यूनियन बी को छोड़ के बाकी सारे एलिमेंट, मतलब ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट ये हो गया आपका, ये ये आपका ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है। और ए ए क्या है आपका, ए आपका ये है, ये आपका ए है, इन दोनों का इंटरसेक्शन पार्ट। तो रेड वाला पार्ट जो है वो आपको दिखा रहा है ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट, और जो येलो पार्ट है वो दिखा रहा है ए। तो दोनों में कुछ कॉमन आ रहा है, कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा है, तो कॉमन नहीं आ रहा है तो ये क्या आ जाएगा, A intersection A union B complement is equal to five हो जाएगा, कुछ भी कॉमन नहीं है तो ऑप्शन सी आ जाएगा। क्लियर। चलो चलते हैं next question number twenty nine, ठीक है। देखो अगर ट्वेंटी नाइन की बात करें ना, ठीक है, ऑल्दो मैंने ये क्वेश्चन देखा था, ये भी एग्जाम्पलर का है। अगर आपके पास rd Sharma बुक है तो आप देखोगे बगल में एग्जाम्पलर लिखा है, ठीक है। तो अगर इस क्वेश्चन को करने जाओगे तो इसमें से आपका कोई भी आंसर मैच नहीं करेगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को करने बैठोगे आपका कोई भी आंसर मैच नहीं करेगा। अगर आपने अटेम्प्ट किया है, मैं आंसर मैच नहीं कर रहा है तो आपकी गलती नहीं है, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक है। मतलब क्वेश्चन वैसे मिस्टेक नहीं है, आंसर वाइज आप इंप्रूव कर सकते हो, ठीक है। ये क्वेश्चन लिखा हुआ एग्जाम्पलर का है, तो एग्जाम्पलर में जो क्वेश्चन है, ठीक है, एग्जाम्पलर में जो क्वेश्चन है वहां पे यहाँ पे ये इंटरसेक्शन लिखा हुआ है, ठीक है। देखो एग्जाम्पल में जो क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन की बात कर रहा हूं, अगर आप ये कर लेते हो ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट का complement union B intersection C, ये आप काम करते हो तो आपका इनमें से कोई ना कोई आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपके पास rd Sharma बुक है तो उसमें आपको दिख जाएगा कि ये एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का है, और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर भी है तो आप जब मैच करोगे तो आपको दिख जाएगा कि यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट है, यहाँ पे जो मेरे पास बुक है, हो सकता है आपके बुक में सही हो गई हो, तो मैं मैंने इसको थोड़ा सा चेंज किया था। तो मान लो हम ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट का complement union B intersection C निकाल रहे हैं और देखेंगे कौन से ऑप्शन से मैच करेगा ये। क्लियर है? चलो आप चाहो तो इसको भी सॉल्व कर सकते हो जो क्वेश्चन गिवन है, उससे बस ऑप्शन यहाँ पे मैच नहीं करेगा। तो तीन सेट है यहाँ पे, A B C, Venn diagram use कर रहे हैं, ठीक है। एग्जाम्पल से भी सॉल्व कर सकते हो, वेन डायग्राम इजी होता है समझना, इसलिए वेन डायग्राम ले रहा हूँ, ठीक है। पहला है ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट। देखो अगर ए, मैं यहाँ पे ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट की बात करूँ, पहले यहाँ पे देखो ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट की अगर बात करूँ तो ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट, तो ये होता है आपका बी कॉम्प्लीमेंट, बी को छोड़ के, ये, ठीक है, और ये होता है आपका ए, ये पार्ट। तो ये आपका हो गया A union B complement, red plus yellow. आपको उसका भी कॉम्प्लीमेंट लेना है। अगर देखो इस क्वेश्चन की बात कर रहा हूं, अगर ये करने बैठोगे तो ठीक है, लेकिन इसके हिसाब से आंसर मैच नहीं करेगा, तो आपको इसका भी कॉम्प्लीमेंट लेना है, ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट। तो अब ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट लोगे, मतलब जो हमने शेड किया है इसको छोड़ के बाकी सब, तो इसको छोड़ के बाकी सब कौन से हो जाएंगे, इसको छोड़ के अगर बाकी सब करने जाओगे तो वो ये पार्ट हो जाएगा, ये ये पार्ट, ठीक है। जो ग्रीन वाला पार्ट है वो आपका हो जाएगा ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट, ये ग्रीन पार्ट। अब इसका यूनियन बी इंटरसेक्शन सी के साथ, अब बी इंटरसेक्शन सी की अगर बात करें तो बी इंटरसेक्शन सी होता है ये वाला पार्ट, यहां पे जो ग्रीन है ये ये बी इंटरसेक्शन सी है, ठीक है। और ये ग्रीन क्या था, ये ग्रीन की अगर हम बात करें, इस ग्रीन की बात करें तो वो ये बी वाला पार्ट था, ये बी वाला पार्ट था, तो इसका यूनियन लेना था। मतलब अगर ऊपर वाले पार्ट को पूरा सिंप्लीफाई करोगे इसको, तो यहाँ पे जो मैंने ग्रीन मार्क किया है ये आपका आंसर है, ये ग्रीन आपका आंसर है। अब ऑप्शन पे जब मैच करने जाओगे, ठीक है, ऑप्शन मैच करने जाओगे तो पहला क्या है, A complement union B union C, ठीक है। वैसे ही ए, अगर मैं इसको मान लो चेक करूं, ठीक है, सारे ऑप्शन को चेक करना पॉसिबल नहीं है, मैंने बस ये बता दिया कि अगर आप इसको शेड करोगे वेन डायग्राम में तो ये आपका शेड होगा, ये वाला पार्ट, ठीक है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, ये आपका जो शेड होगा ये आपका पार्ट होगा। अब आपको चारों ऑप्शन चेक करना पड़ेगा, चारों ऑप्शन में से ये पार्ट कौन सा मैच कर रहा है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से क्वेश्चन में तो कुछ मिसप्रिंट था, बाकी आप लोग एक बार सॉल्व करके देखना, अगर कोई आंसर आ जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप क्वेश्चन को मॉडिफाई करके इसमें चेंज कर लेना, इस वाले में, इससे सॉल्व करना, इससे आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आप चारों ऑप्शन चेक कर लेना, मैं करने बैठूंगा बहुत टाइम लगेगा, ठीक है, इनमें से कौन सा आंसर है, तो या तो इन चारों को चेक करना, देखना कौन सा आंसर आ रहा है, ठीक है। और जो भी आंसर आएगा प्लीज़ जितने लोग देखोगे कमेंट सेक्शन में डाल देना, मैं क्रॉस चेक कर लूँगा। क्लियर है? अगेन मैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में बता दूं, ठीक है, बुक में ये क्वेश्चन गिवन है, शायद इसके हिसाब से आंसर नहीं आ रहा है, तो आप क्वेश्चन को यहाँ पे इंटरसेक्शन लगा लेना, तो ऑप्शन मैच कर जाएगा मेरे हिसाब से। उसके बाद अगर आपको लगता है नहीं ऑप्शन मैच कर रहा है तो ठीक है, मेरी गलती हो गई, आप जो क्वेश्चन बुक में गिवन है उसके हिसाब से सॉल्व करना। मतलब ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट का complement union B intersection C, और ये जो क्वेश्चन गिवन है ये वाला पार्ट ये, ठीक है, उसके हिसाब से ये जो ग्रीन मैंने शेड किया है, ये ग्रीन जो मैंने शेड किया है ये आपका वो पार्ट है। अब चारों ऑप्शन चेक कर लेना कौन सा इससे मैच कर रहा है इस पार्ट से, ठीक है। मैं चल रहा हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन में, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना, ठीक है, बाकी बच्चों के लिए आसान हो जाएगा। चलो क्वेश्चन नंबर थर्टी, ठीक है, ये लास्ट क्वेश्चन ही रखेंगे, बाकी नेक्स्ट पार्ट में करेंगे, ठीक है। काफ़ी टाइम की लेंदी पार्ट हो गया है, क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी लेंदी था, ठीक है, बाकी नेक्स्ट पार्ट में कर लेंगे। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी देखो यहाँ पे, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या कह रहा है हमारे पास, F one be the set of all parallelogram, F two be the set of all rectangle, F three be the set of all rhombuses, F four be the set of all square and F five be the set of all trapezium in a plane, then F one may be equal to, F one किसके इक्वल होगा। देखो पैरेललोग्राम की अगर हम बात करते हैं, एफ वन ये पैरेललोग्राम है मान लो एफ वन, दूसरा एफ टू रेक्टेंगल है, तो सारे रेक्टेंगल क्या होते हैं, सारे रेक्टेंगल पैरेललोग्राम होते हैं। तो हम बोल सकते हैं अगर मान लो ये एफ टू है तो हम बोल सकते हैं जो एफ टू है वो सबसेट ऑफ एफ वन है, ठीक है। एफ थ्री ऑल रोम्बस, तो सारे रोम्बस, ये मान लो ये रोम्बस है एफ थ्री, तो सारे रोम्बस भी क्या होते हैं, सारे रोम्बस भी पैरेललोग्राम ही होते हैं। F four square, F four square है तो सारा स्क्वायर भी क्या होता है, सारा स्क्वायर भी पैरेललोग्राम कह सकते हो। तो ये सारे एफ वन के सबसेट हैं। और एफ फाइव ट्रेपिजियम, ट्रेपिजियम का किसी से कोई लेना देना नहीं है। तो पूछा गया एफ वन किसके इक्वल होगा, तो ऑफकोर्स अगर एफ वन किसके इक्वल होगा, एफ वन को तुम लिख सकते हो F one union F two union F three union F four लिख सकते हो। जब इसको सिंप्लीफाई करोगे तो एफ वन के इक्वल आ जाएगा वो, यानी कि ऑप्शन डी आपका मैच करेगा, यहाँ पे ऑप्शन डी मैच करेगा। क्लियर है, समझ में आ गया होगा ये, मतलब कि एफ वन के अंदर रेक्टेंगल आ सकता है, रोम्बस आ सकता है, पैरेललोग्राम सॉरी स्क्वायर आ सकता है। तो अगर एफ वन को दिखाना होगा तो एफ वन की पॉसिबिलिटी यही होगी, F two union F three union F four union F one का जब यूनियन करोगे इन सबका, वो एफ वन के इक्वल ही होगा, क्योंकि एफ वन सबसे बड़ा सेट होगा, वो पैरेललोग्राम है, पैरेललोग्राम के अंदर रेक्टेंगल आता है, उसके अंदर रोम्बस आता है, उसी के अंदर स्क्वायर भी आता है।
क्लियर है? तो आज यहीं तक करेंगे। नेक्स्ट पार्ट में इसको मैं ट्राई करूंगा कंप्लीट करने का, फोर्थ पार्ट में, ठीक है। टोटल पैंतालीस क्वेश्चन अराउंड है, तो टाइम लगेगा, लेंदी लेंदी क्वेश्चन भी है, ठीक है। ऐसा नहीं कि सिर्फ टिक मार के आगे बढ़ना है, तो क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी भी है, तो थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। तो मैं ट्राई करूंगा नेक्स्ट पार्ट में कंप्लीट करने का, अगर नेक्स्ट नहीं हुआ तो नेक्स्ट टू नेक्स्ट में कंप्लीट कर दूंगा, ठीक है। तो क्योंकि हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करना पड़ता है, मैथ्स का क्वेश्चन है, टाइम लगता है, और थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन भी है, क्योंकि आप इलेवेंथ ट्वेल्थ का पार्ट कर रहे हो, तो इतना सिंपल नहीं होने वाला है। अगर प्रैक्टिस अच्छे से नहीं करोगे तो डिफिकल्टी बढ़ेगी आपकी। ओके, जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, आगे कंटिन्यू करेंगे थर्टी वन से। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।